वीडियो के नीचे फास्ट कमेंट करके मुझे बताओ कि आप कौन से ब्रांच से बिलोंग करते हो। आप सीएस डिपार्टमेंट से हो कि आप आईटी डिपार्टमेंट से हो कि आप सिविल डिपार्टमेंट से हो कि मैकेनिकल से हो कि, कि आप इलेक्ट्रिकल डिपार्टमेंट से हो। फटाफट आप कमेंट करके बताओ। जिस डिपार्टमेंट का कमेंट सबसे ज्यादा होगा उनके M3 के लेक्चर सबसे पहले स्टार्ट हो जाएंगे। यहां पे यूनिटी दिखाने की काफी जरूरत है, इसलिए आप अपने क्लास के, अपने जो भी आपके कॉलेज के जितने भी दोस्त होंगे वहां तक इस वीडियो को पहुंचा दो और फटाफट जितना कमेंट करा सकते हो उतना कमेंट कराओ, क्योंकि मैं कमेंट देखने के बाद मैं डिसाइड करूंगा कि मुझे कौन से ब्रांच के लेक्चर स्टार्ट करने हैं। क्योंकि M1 और M2 का कैसा था दोस्तों फंडा, M1 और M2 में सिलेबस जो थे सभी ब्रांचेस के सेम थे, पर M3 में अब चेंजेस आ जाएगा। अब M3 में कुछ ब्रांचेस के मैथ्स अलग हो जाएंगे और कुछ ब्रांचेस के मैथ्स अलग हो जाएंगे। हाँ, कुछ कुछ टॉपिक सेम होंगे बट अब अलग अलग मैथ्स हो जाएगा। तो यहां पे आपको यूनिटी दिखाने की काफी जरूरत है, जिससे मैं आपको LECTURES देना स्टार्ट कर दूं जल्दी से ही, चाहे आप sppu से हो, चाहे आप mumbaiuniversity से हो, अगर आपने देखा होगा, चाहे आप अदर यूनिवर्सिटी से हो या बाटू से हो, कौन से भी यूनिवर्सिटी से हो, आपने देखा होगा कि पिछले सेम वन और सेम टू, आप अभी सेम थ्री में जाने वाले हो, बहुत सारे लोग पहुंच भी गए, बहुत सारे जैसे sppu के एग्जाम चल रहे हैं, तो आपको एक चीज पता चला होगा कि Pradeep Giri Academy का चैनल आपको बहुत ही जी जान से मेहनत कर रहा है और सभी कोर्सेज फ्री ऑफ कॉस्ट आपको प्रोवाइड किया है। तो यहां पे अब क्वेश्चन ये आ रहा है कि सर ये वाला M3 के LECTURES आप FREE दोगे कि PAID दोगे? तो दोस्तों ये वाला भी जो लेक्चर यूट्यूब पे आएगा वो फ्री ऑफ कॉस्ट होगा। अगर इनकेस अगर हमें कुछ PAID से रिलेटेड लास्ट में अगर कुछ चीजें चालू करनी रही, क्योंकि हमारे पास टाइम रहा तो जरूर हम चालू करेंगे, पर LECTURES पूरा का पूरा मैं आपको FREE प्रोवाइड करने वाला हूं। तो एक हार्ट Pradeep Giri Academy इस टीम के लिए हो जाना चाहिए, नीचे दिखाई देना चाहिए कि यार FREE LECTURES फिर से आपको दिया जा रहा है और ये FREE LECTURES पूरे महाराष्ट्र का सबसे टॉप लेक्चर ENGINEERING का दिया जा रहा है। महाराष्ट्र क्या, इंडिया में भी अपने अलग-अलग जगह पे स्टूडेंट्स हैं, अगर आप कमेंट पढ़ोगे तो आपको पता चलेगा। तो M3 का पूरा का पूरा लेक्चर आपको FREE मिलने वाला है दोस्तों, और लेक्चर कब से स्टार्ट होगा वो डिपेंड करता है आपके कमेंट पे, वो डिपेंड करता है आपके लाइक पे। कम से कम यहां पे वीडियो पे जो लाइक है कम से कम 1000 लाइक आप कंप्लीट कर देना। जैसे ही 1000 लाइक और अच्छा खासा कमेंट आ जाएगा तो मैं लेक्चर स्टार्ट कर दूंगा। हो सकता है कि मैं मंडे तक लेक्चर चालू करना, मतलब मंडे तक लेक्चर चालू कर दूं, तो डिपेंड करता है कि आप कौन से ब्रांच के हो। फटाफट कमेंट करना, ब्रांच के जिनके कमेंट सबसे ज्यादा आएंगे उनके LECTURES पहले आ जाएंगे। बाय बाय, टेक केयर, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। मैं चाहता हूं कि आपने जिस तरह से फर्स्ट ईयर बहुत अच्छे से निकाला है उसी तरह से आपका सेकेंड ईयर भी हम उसी तरह से आपको सपोर्ट करते रहेंगे। जय हिंद दोस्तों।